राधे राधे दोस्तों, कैसे हो आप लोग? आज की हमारी कहानी का नाम है आपत्ति। दीदी, ये चेन आपके पास कैसे? ये तो बात पूरी करते करते सोनम रुक गई। आप कहना क्या चाहती हैं भाभी? बात अधूरी क्यों छोड़ दी? ये चैन मुझे माँ ने दी है। ननद रेखा उखड़ते हुए रूखे स्वर में बोली, वो बात नहीं है दीदी, इस बार जब मैं आरव को लेकर मायके गई थी तो माँ ने आरव को जोजक में देने के लिए चैन खरीदने के रुपए दिए थे और कहा था कि वहीं अपनी सास के साथ जाकर अपनी पसंद की ले लेना। उस दिन ज्वेलर्स की दुकान पर गए थे तो माँ ने अपने लिए अंगूठी, आपके लिए कान की बालियां ली थी। माँ जी ने मुझसे भी गले की चेन लेने के लिए कहा तो मैंने यही चेन पसंद की थी। माँ ने यह कहकर कि सोने की चीज़ है, मेरे पास ही रहने दो, जब तुम्हें पहनना होगा मुझसे ले लेना, तब दे दूंगी। लेकिन आज ये चेन आपने पहने हैं। माँ ने आपको ये चेन कब दे दी, मुझे तो पता ही नहीं चला। ये तो सरासर धोखा हुआ है। ये तो मेरे मायके से मिली हुई चीज़ है और उन्होंने बेटी को कब दे दी, मुझे भनक तक नहीं लगी। कम से कम मुझे बताया तो जा ही सकता था। ये मेरे पापा का घर है और यहाँ की हर चीज़ पर मेरा अधिकार है, इसीलिए मुझे जो चाहिए वो मैं ले लेती हूँ। आप कौन होती हैं कुछ पूछने वाली? हाँ बहू, तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरी बेटी से ये पूछने की? तुमसे पसंद करवा ली तो उस चेन पर तुम्हारा नाम नहीं लिखा गया कि वो तुम्हारी ही हो गई। रेखा को पसंद आई, उसे दे दी और फिर ननद का हक होता है भतीजे की झोझक में नेक लेने का। सासू माँ गीता जी ने हनक दिखाते हुए कहा, मेरे मायके से पूरे घर वालों का नेग, अपने दीदी के लिए सोने की अंगूठी, बाकी सबके लिए ब्रांडेड कपड़े, शगुन के ग्यारह ग्यारह सौ के लिफाफे लिए थे। आपने फिर मेरी चैन क्यों दे दी? हमेशा यही होता है, जब भी सोनम को कोई सोने की चीज मायके से मिलती तो गीता जी ये कहकर अपने पास ही रख लेती कि जब तुम्हें जरूरत हो तो ले लेना, तुम रखकर भूल जाओगी। लेकिन बहू के मांगने से पहले वो चीज कब बेटी को जाती, बहू को भनक तक नहीं लगती। जब सोनम का सवाल जवाब करती, आपत्ति करती तो ये सुनने को मिल जाता कि ननद का तो हक होता है भाभी की कोई भी चीज बिना पूछे बिना मांगे लेने का। इसमें हल्ला मचाने वाली क्या बात है? तुम्हारा दिल बहुत छोटा है बहू। सोनम को ये बात सुनकर मन मसोर कर रह जाती, लेकिन इस बार तो हद ही हो गई। उसकी माँ शादी में ज्यादा खर्च होने की वजह से उसे गले में चैन नहीं दे पाई थी। ससुराल में भी सासू माँ ने उसे पहनने के लिए चैन नहीं दी।
तब से वो नंगे गले थी। इस बार जब उसे बच्चा हुआ तो सोनम की माँ ने अपने पुराने सोने के सामान को बेचकर उसे सोने के चैन खरीदने के रुपए दिए थे। सोनम ने बहुत मना किया, लेकिन वो नहीं मानी। अपना मन करा करके सोनम ने अपनी चेन अपनी ननद से मांगी, दीदी, अब तो आपने पहन ली, अब मेरी चैन मुझे दे दीजिए, मैंने तो अभी तक पहनी भी नहीं है। भाभी, माँ ने मुझे ये चेन हमेशा के लिए दिए हैं, आपको वापस करने के लिए नहीं। रेखा ने इठलाते हुए अपने गले में पड़ी चैन को अपनी उंगलियों में फंसाते हुए कहा, अरे वाह दीदी, ऐसे कैसे आप मेरी मायके की चीज ले सकती हैं? यहाँ तो माँ जी एक भी गहना नहीं दी, सब अपने पास रख ली, वो भी धीरे धीरे आपको देती रही और अब मेरे पास जो मायके से गहने मिले हैं वो भी आप ले लेंगी तो फिर मेरे पास क्या रह जाएगा? मेरी माँ ने कितनी मुश्किल से अपने गहने बेचकर रुपए दिए थे, आपको तो खुद सोचना चाहिए। यदि ससुराल में आपसे कोई आपके मायके से मिली जरा सी भी चीज ले ले तो आपको कैसा लगेगा? बहू बिल्कुल सही कह रही है रेखा, उसका सामान उसे वापस कर दो और आइंदा से कभी उससे पूछे बगैर उसका कोई सामान मत लेना, ये बहुत बुरी आदत है। सोनम के ससुर जी ने उन लोगों का पूरा वार्तालाप सुन लिया था, इसीलिए उन्होंने अपनी बेटी को समझाया। अपने पिता की बात सुनकर रेखा बहुत शर्मिंदा हो गई और तुरंत ही चेन गले से निकालकर अपनी भाभी को दे दी। अपनी माँ के पास जाकर बोली, माँ, आपने मुझे कभी पापा की तरह क्यों नहीं समझाया? हमेशा मेरी लालच को बढ़ावा दिया। अपनी बेटी की बात सुनकर गीता जी भी बहुत शर्मिंदा हुई कि पहले ही दिन जब बहू का बक्स खुला उसी समय बेटी को बढ़ावा न देकर रोक दिया होता तो आज ये नौबत आती ही नहीं। हर किसी अपना अधिकार क्षेत्र होता है, उसमें दखल अंदाजी नहीं करनी चाहिए। सभी को अपने मायके का सामान बेहद प्यारा होता है और अपने मायके से गहने तो औरत का स्त्री धन होते हैं, जिसे वो अपनी भविष्य निधि के रूप में सहेज कर रखती है। अपनी चेन वापस पाकर सोनम को आत्मसंतुष्टि मिली और उसने उसे सहेज कर वापस अपनी अलमारी में रख दिया। कभी-कभी अपने अधिकारों के लिए बोलना बहुत जरूरी हो जाता है। काश ननद जी आपने भी अपने लालच को इतना बढ़ावा न दिया होता तो आज ये नौबत आती ही नहीं। ये सोचकर उसने एक गहरी सांस ली। आशा करती हूँ दोस्तों ये कहानी आप लोगों को अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद। जय श्री कृष्णा दोस्तों, हरि बोल।